Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल the geeky monk में। दोस्तों हमारे पास है Redmi K20 Pro, Poco F1 और K20, और यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं एक गेम परफॉर्मेंस टेस्ट जिसमें तीन पर्टिकुलरली गेम हम खेलेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि तीनों ही स्मार्टफोन में बैटरी 100% फुल है और यहाँ पे हम लोग गेम को स्टार्ट करेंगे। तो पहले खेलेंगे फ्री फायर, उसके बाद खेलेंगे एसफॉल्ट 9 और थर्ड में खेलेंगे हम लोग pubg। और pubg को खेलेंगे दो पर्टिकुलर सेटिंग्स में, एक खेलेंगे स्मूथ एंड उसकी एक्सट्रीम सेटिंग्स में और एक हम खेलेंगे HDR and extreme settings में। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे हम लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करेंगे ताकि आपको ग्राफिक्स का अंदाज़ा ज़्यादा बेहतर तरीके से पता चल सके। तो आप लोग को यहाँ पे दिखा दूँ तो यहाँ पे जो मेरा रूम का टेम्परेचर है वो है 34 डिग्री के आसपास में। तो सबसे पहले K20 Pro उसका जो टेम्परेचर 36 डिग्री, उसके बाद poco F1 उसका भी 36 डिग्री और K20 का है 35 डिग्री। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तीनों ही स्मार्टफोन हमारे जो है जिस अभी टेम्परेचर पे थे, इसके साथ हम लोग सबसे पहले गेम खेलेंगे फ्री फायर। एक चीज़ और आपको यहाँ पे बता दूं कि यहाँ पे हम लोग आपको FPS भी दिखाएंगे, यानी कि कौन से फ्रेम रेट पे ये गेम्स चल रहे हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो पहले दोनों गेमों में FPS की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो थर्ड गेम है pubg उसमें हम लोग फुल ऑन आपको ढंग से FPS दिखाएंगे ताकि आपको समझ में आए कौन से स्मार्टफोन में ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख जो सकते हैं कि यहाँ पर हमने K20 में जो ग्राफिक्स सपोर्ट करती है फ्री फायर में वो है अल्ट्रा, और यहाँ पर पोको में भी जो ग्राफिक्स सपोर्ट करती है वो भी है अल्ट्रा, और इसके बाद में K20 Pro में जो सबसे नीचे है वो है उसमें भी यार अल्ट्रा ग्राफिक्स सपोर्ट करती है। इसके बाद में हम लोग यहाँ पे प्ले करना स्टार्ट करते हैं। तो फिर दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहली रिकॉर्डिंग आपको दिखाने वाला हूँ वो होगी K20 की। तो ये आप देख सकते हैं कि उसमें कैसी ग्राफिक्स है। उसके बाद K20 Pro उसके अंदर ग्राफिक्स ऐसी है, उसके बाद poco F1 में ग्राफिक्स ऐसी है। इसके बाद मैं और भी आपको बेहतर ग्राफिक्स के लिए और भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये तीनों ही स्मार्टफोन में एक साथ मैंने गेम प्ले में दिखा रहा हूँ आपको। तो यहाँ से आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि आखिरकार जो फ्री फायर की जो ग्राफिक्स है वो तीनों स्मार्टफोन में कैसे नज़र आएगी आपको, ठीक है। इसके बाद दोस्तों और भी हम लोग यहाँ पे आपको हम दिखाएंगे। तो एक चीज़ आप लोगों को यहाँ पे रिमाइंड करा दूँ कि हमारे चैनल पे चल रहा है K20 Pro का गिव अवे, शायद से ये आपके पास आखिरी मौका हो तो भाई पार्टिसिपेट नहीं किया तो पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। तो ये जो आप ग्राफिक्स देख रहे हैं ये है K20 की, ठीक है। तो यहाँ पे भी ग्राफिक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जो है मेरे को नज़र आ रही है। हालांकि ये अभी अल्ट्रा फ्रेम रेट पे ही है, एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे नहीं था। उसके बाद K20 Pro जो कि एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे चल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। और उसके बाद poco F1 ये भी जो है एक्सट्रीम फ्रेम रेट को ये सपोर्ट करता है एट स्मूथ ग्राफिक्स, ठीक है। तो ये आप देख जो सकते हैं यहाँ पे हमारा तीनों को एक बार दोबारा एक साथ दिखा दे रहा हूँ। फ्री फायर में बहुत ज़्यादा आपको नहीं दिखाऊँ क्योंकि फ्री फायर बहुत ज़्यादा कोई हैवी गेम नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम लोग फ्री फायर के बाद चलेंगे एसफॉल्ट 9 की तरफ। तो एक बार आपको फ्री फायर खेलने के बाद जो ना टेम्परेचर है वो आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए एक सेकेंड थोड़ा सा और सही से दिखाऊं मैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं k20 Pro का 39 डिग्री के आसपास है, K20 Poco F1 का भी 39 है और K20 का है 37 डिग्री। तो ये आप देख सकते हैं, मुझे हमेशा से ही K20 ज़्यादा ठंडा जो है मालूम दिया है। इससे पहले भी मैंने कई सारे टेस्ट किए हैं K20 और k20 Pro को लेकर के, उसमें भी मुझे K20 हल्का एक आध डिग्री कम ही जो है रहता है as compare to K20 Pro। I don't know why it is, पर ऐसा ही है। इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे एसफॉल्ट 9 खेल के आपको दिखा रहे हैं। एसफॉल्ट 9 की जो ग्राफिक्स है यार, उसमें तो मज़ा ही आ जाएगी आपको, बिलीव मी। तो let me show you the screen recording of the first phone. So this is the K20। इसके बाद k20 Pro, इसके बाद poco F1। दोस्तों अभी तक की हमने जो दो गेम खेले हैं इन तीनों ही स्मार्टफोन में, वो दोनों ही गेम काफ़ी स्मूथली चलेंगे। इन तीनों ही स्मार्टफोन में आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। टेम्परेचर की बात कर ले तो भाई k20 Pro और poco F1 40 degree और यहाँ पे k20 is 38 degree, ठीक है। इसके बाद हम लोग मेन गेम की तरफ चल लेते हैं, यानी कि जो है pubg। तो भाई pubg में हम लोग सबसे पहले यहाँ पे नॉर्मल ग्राफिक्स में खेलेंगे। तो अभी अगर मैं आपको दिखा दूँ तो देख सकते हैं आप, यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है pubg और यहाँ पे k20 Pro 38 हो चुका है और K20 है 39 और poco F1 है 40 डिग्री के आसपास। यहाँ पे सबसे पहले 94% है k20 Pro में, 90% बची है बैटरी poco F1 में। और यहाँ पे अगर K20 की बात करें तो 95% है, तो यानी कि 1% ज़्यादा है k20 Pro से K20 में बैटरी परसेंटेज। अभी आपको दिखा दूँ ग्राफिक्स, तो देखिए यहाँ पे K20 में मैक्सिमम स्मूथ और अल्ट्रा सेटिंग्स में चलता है, यहाँ poco F1 में स्मूथ और एक्सट्रीम सेटिंग्स में चलता है और यहाँ K20 में भी स्मूथ और एक्सट्रीम में चलता है। तो ये जो नॉर्मल, हाईएस्ट, स्मूथ और अल्ट्रा या स्मूथ और एक्सट्रीम सेटिंग्स है उसमें हम सबसे पहले गेम को प्ले करेंगे और आपको दिखाएंगे तीनों गेम का परफॉर्मेंस इनकी डिफ़ॉल्ट हाईएस्ट सेटिंग्स में स्मूथ ग्राफिक्स के अंदर। और आपको दिखा दूं यहाँ पे poco F1 में FPS जो है यहाँ पे दिखाई देगा। तो देखिए FPS के बाद यहाँ पे जो मीटर चल रहा है 48 49 चल रहा था वो था। और यहाँ पे भाई K20 और k20 Pro में आपको यहाँ की तरफ दिखाई देगा FPS से पहले जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ था तो वहाँ था। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि FPS कहाँ पे लिख करके आ रहा है। जब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा तो वहाँ पे आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भाई ये तीनों ही स्मार्टफोन इस पर्टिकुलर ग्राफिक्स में काफ़ी बढ़िया चला रहे हैं। पर अगर मैं व्यूइंग की बात करूं नॉर्मल नेकेड आइज से, तो भाई जो एमोलेड स्क्रीन दिया हुआ है k20 और k20 Pro में वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। दोस्तों अगर हम यहाँ पे FPS metre पे नज़र डालें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि k20 40 और 41 FPS के आसपास चल रहा है और poco F1 32, 35, 37, 40, 37 FPS के आसपास ये स्ट्रगल कर रहा था। तो बेसिकली ये एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे चल रहा था, इसको चलना चाहिए था 55 से 60 FPS के बीच में, पर ये चल नहीं रहा। और वहीं भाई k20 Pro आपका लगातार 59 और 60 FPS पे बना हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों अब आप k20 का ग्राफिक्स देख लें कैसा है। इसके बाद मैं k20 Pro और poco F1 भी आपको दिखाऊंगा। दोस्तों तो अब आपने यहाँ पे फुल स्क्रीन में ग्राफिक्स तो देख ली तीनों ही स्मार्टफोन की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव थी। बस यहाँ पे जो फ्रेम ड्रॉप्स हो रहे हैं poco F1 में वो एक कंसर्न है। हालांकि k20 भी यहाँ पे कोई एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे नहीं ये चल रहा था दोस्तों, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भाई मैं k20 Pro की परफॉर्मेंस से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हूँ। अगर हम टेम्परेचर की बात कर ले तो k20 काफ़ी ठंडा है 41 डिग्री के आसपास और k20 Pro और poco F1 43 degree के आसपास है। हालांकि जो k20 था वो जो है चल अभी रहा था अल्ट्रा फ्रेम रेट्स पे, तो इसका भी तो थोड़ा बहुत असर पड़ता ही। इसके बाद अभी की अगर हम लोग यहाँ पे FPS की बात कर लें दोस्तों, तो यहाँ पे भाई k20 40 और 41 FPS के आसपास चल रहा है, वही poco F1 32, 35, 37, 40 और 37 के आसपास ये स्ट्रगल कर रहा है। तो अभी भी ये 55 और 60 FPS के बीच में ये नहीं चल रहा है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अब हम लास्ट में एक बार दोबारा से यहाँ पे टेम्परेचर रीडिंग ले लेते हैं। तो poco F1 पहुँच चुका है 44 को एक बार इसने टच कर लिया तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है भाई k20 तो काफ़ी इंप्रेस कर रहा है, पर poco F1 में ओवर हीटिंग की वार्निंग लिख करके आ चुकी है। तो आप देख सकते हैं एक्चुअल में मेरे रूम में फ़ैन भी मैंने अभी ऑफ कर दिया था और उसके बाद में AC भी ऑफ है, तो इस वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर चला गया दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे आपको बैटरी परसेंटेज दिखा देते तो आप देख सकते हैं कि बैटरी परसेंटेज कितना बचा हुआ है। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे HDR और एक्सट्रीम फ्रेम रेट पे खेल के दिखाएंगे और तब देखते हैं कि यहाँ पे किसका टेम्परेचर कहाँ तक टच करता है। तो देख आप लीजिए GFX tool की मदद से हम यहाँ पे तीनों ही स्मार्टफोन में HDR graphics with extreme frame rate play करेंगे pubg को। तो यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ, देखिए पहले poco F1 में HDR graphics और एक्सट्रीम फ्रेम रेट, फिर पोको, फिर k20 Pro और k20 में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को जो FPS metre है मैं उसको भी मैं ऑन करूँगा ताकि आप लोगों को एक ज़्यादा बेहतर आइडिया मिल सके, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो अभी FPS metre में देख रहे हैं तो भाई k20 भी 59-60 के आसपास चल रहा है, पोको भी यहाँ पे 59-60 FPS के आसपास दे रहा है और k20 Pro तो it is very much obvious कि वो भी इतना ही लगभग दे रहा है। तो यहाँ पे भाई अब हम आपको थोड़ा बहुत ग्राफिक्स भी दिखा हम देते हैं फुल स्क्रीन पे ताकि आपको ज़्यादा बेहतर पता चल सके कि जो HDR graphics और जो एक्सट्रीम फ्रेम रेट है उसके ऊपर जब ये तीनों ही स्मार्टफोन में ये पर्टिकुलर pubg चलेगा तो ये कैसे जो है दिखेगा। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं ये k20 के दिखा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा k20 Pro, उसके बाद Poco F1। So please do enjoy that. एक चीज़ दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दोबारा रिमाइंड करा देना चाहता हूँ कि यहाँ पे भाई k20 Pro का गिव अवे चल रहा है, तो अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया तो भाई पार्टिसिपेट कर लीजिएगा, ठीक है। Don't miss that, because हमारे k20 Pro के गिव अवे में काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजेज हैं। तो आप देख सकते हैं कि भाई यहाँ पे poco F1 भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहा है in terms of graphics, but believe me from the naked eyes the AMOLED screens are really a treat to play, ठीक है। तो प्लीज़ मैं तो भाई बोलूँगा कि कोई भी स्मार्टफोन के साथ में जाइए, एक बार आप AMOLED screen में खेलने लगेंगे तो आप LCD या TFT display आपको उतना पसंद नहीं आएगी, जैसे कि अभी मेरे साथ हो रहा है, ठीक है। तो फ़िलहाल के लिए मैं अभी आप लोगों को इसके बाद मैं FPS metre on करके दिखाऊंगा कि आखिरकार जो HDR graphics और एक्सट्रीम फ्रेम रेट है उसके ऊपर ये पोको और k20 और k20 Pro कैसा एक्चुअल में परफॉर्म करते हैं। Believe me this is going to be an epic one. तो चलिए यहाँ पे हम लोग ने यहाँ पे मीटर ऑन कर दिया, तो आप देख सकते हैं कि जो k20 है वो 47 से लेके 56 FPS के आसपास में ये स्ट्रगल कर रहा है। और यहाँ पे poco F1 का अगर देखें तो 57, 40, 45, 53, 57 के आसपास ये भी स्ट्रगल कर रहा है। पर फिर भी अगर हम देखें तो यहाँ पे poco F1 की थोड़ी सी परफॉर्मेंस यहाँ पे बेहतर नज़र आ रही है, हालांकि K20 is also performing better. पर यहाँ पे अगर k20 Pro की बात करें तो भाई वो तो एकदम स्थिर है 59 और 60 FPS पे, मतलब वो तो ठन के बैठा है कि हमें इसके नीचे नहीं जाना, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आपको दिखा दें तो आप देख सकते हैं 71% बचा हुआ है poco F1 में, और उसके बाद बाकी दोनों स्मार्टफोन में 78% बराबर की बैटरी बची हुई है। तो ये चीज़ था। इसके बाद दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इसके आगे मुझे प्ले करके आपको और भी ज़्यादा यहाँ पे कुछ दिखाना चाहिए, बस हमें टेम्परेचर एक बार यहाँ पे मेज़र कर हमें लेना चाहिए, क्योंकि अब मुझे लगता है कि आप लोगों को काफ़ी हद तक की समझ में आ गया होगा कि आखिरकार जो pubg जैसा गेम है, इतना इतना हैवी गेम है, वो कैसा चलेगा इन तीनों ही स्मार्टफोन में और आपको कौन से स्मार्टफोन के साथ में जाना चाहिए। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ टेम्परेचर। तो यहाँ पे देख लीजिए K20 Pro 43 degree, Poco F1 43 degree और यहाँ पे k20 भी आ गया है 43 डिग्री के आसपास। दोस्तों I hope कि आप लोगों को ये वाली वीडियो मेरी पसंद आई होगी। बस आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मुझे सजेस्ट करिए कि इस पर्टिकुलर ऐसे गेम टेस्ट में मैं और क्या इंक्लूड कर सकता हूँ, या इसमें से मुझे कुछ हटाना चाहिए तो मुझे क्या है जो मुझे हटा देना चाहिए और आप लोगों को पसंद नहीं आया। तो दोस्तों I hope कि you like this video and please don't forget to participate in the Redmi K20 Pro giveaway. तो दोस्तों that was all from the Geeky Monk, thank you.